Hi eleventh, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं तबिता और गाइस आज के इस वीडियो में हम लोग क्लासिफिकेशन ऑफ बिजनेस एक्टिविटी पढ़ने वाले हैं, जो कि आपका चैप्टर वन है बिजनेस स्टडी का, राइट। और गाइज बेसिकली ये मैं सुभाष दे बुक से पढ़ा रही हूँ, जिसकी लैंग्वेज जो है काफ़ी आसान है, डायग्राम्स के साथ समझाया जाता है इस बुक में, तो इसलिए आज हम इस बुक से पढ़ने वाले हैं। मैं इसी बुक को प्रेफर करती हूँ क्योंकि ईजिली अंडरस्टैंडेबल है ये बुक। तो गाइस सबसे पहले देखो, Business Studies में हम लोग बिजनेस एक्टिविटी को कितने पार्ट्स में डिवाइड करते हैं। देखो बिजनेस में हम करते क्या है, सबसे पहले हमें ये पता होना चाहिए। बिजनेस में हम गुड्स एंड सर्विसेज बनाते हैं और उन्हें बेचते हैं। मकसद क्या होता है? प्रॉफिट कमाना, है ना। कोई भी काम फ्री ऑफ कॉस्ट नहीं करते, मकसद क्या है? प्रॉफिट कमाना, राइट। सो बिजनेस की एक्टिविटीज दो पार्ट्स में डिवाइड की जाती है। एक वो जहां पे हम चीज़ों को बनाते हैं, यानी कि हम प्रोडक्शन करते हैं गुड्स का, मटेरियल का, हम प्रोडक्शन मटेरियल को यूज़ करके, हम बेसिकली रिसोर्सेज को यूज़ करके कोई गुड्स बनाते हैं, तो उसे हम Industry कहते हैं। अभी जैसे आप ये कहो कि भाई लेदर को यूज़ करके शूज़ बनाए जाते हैं, लेदर को यूज़ करके बैग्स बनाए जाते हैं, या लकड़ी को यूज़ करके फर्नीचर बनाया जाता है, तो वो क्या कहलाती है गाइस? Industry कहलाती है, जहाँ पे प्रोडक्शन किया जाता है बेसिकली। अब प्रोडक्शन करके आपने बना के सामान रख दिया, वो सफिशिएंट नहीं है, उसको अब बेचना है। बेचने के लिए जो एक्टिविटी करी जाती है वो होती है Commerce, ठीक है। तो यानी कि बहुत सारी हमें अदर चीज़ें भी चाहिए होती है, सर्विसेज चाहिए होती है, ट्रेड चाहिए होता है बेचने के लिए, ट्रेड करना यानी कि बेचना चाहिए होता है। आप बना के रख दो फैक्ट्री में, क्या वो सफिशिएंट है? नहीं, जब तक कि आप बेचोगे नहीं, राइट। तो बेचना ज़रूरी है और उसके लिए हमें आना पड़ता है Commerce सेक्टर में। Commerce क्या होता है गाइस? यानी कि बेसिकली उसे बेचना, और बेचने के लिए कौन सी एक्टिविटी ज़रूरी होती है, जैसे कि ट्रांसपोर्टेशन चाहिए भैया चीज़ों को पहुंचाने के लिए, हमें इंश्योरेंस भी कराना पड़ता है कई बार, तो वो सारी Commerce में आती है। यानी कि सिर्फ बनाना Industry में आता है, यानी कि बना देना Industry में, बाकी सारी एक्टिविटी Commerce में। सो Industry किससे कंसर्न करती है guys? Industry is concern with all production और processing of goods and material, जहां पे हम चीज़ों को बनाते हैं। Commerce किससे रिलेटेड है गाइस? जो वो सारी activity which are necessary for facilitating the exchange of goods and services, यानी कि वो सारी एक्टिविटी जिसकी वजह से हम लोग अपने गुड्स एंड सर्विसेज का एक्सचेंज कर पाते हैं, वो सारा Commerce में आता है। यानी कि सिर्फ बना देना Industry है और उसको बेचना, और उस बेचने के लिए जितनी सारी एक्टिविटी है वो सारी Commerce में आती है, राइट। अब गाइज यहाँ पे पूरा ये चार्ट बनाया गया है जहाँ पे Industry को थ्री पार्ट्स में डिवाइड किया गया है और Commerce को टू पार्ट्स में। तो हम वन बाय वन करेंगे तभी हमें ये चार्ट जो है पूरा वो समझ आएगा, ठीक है। तो basically Industry guys total three types की होती है, primary, secondary and tertiary. Primary industry वो होती है गाइस जो हमारे नेचर से रिलेटेड है, नेचुरल रिसोर्सेज से रिलेटेड है। सेकेंडरी जो मैन्युफैक्चरिंग से रिलेटेड है, एंड टर्शरी जो सर्विस से रिलेटेड है।
अब देखो, सबसे पहले वन बाय वन हम पढ़ते हैं ताकि हमें हर एक टॉपिक क्लियर और समझ है। देखो, हमारी Industry की अगर हम बात करें सो Industry में सबसे पहले गाइस हमारी प्राइमरी Industry आती है, सेकेंडरी, फिर टर्शरी आती है, यानी कि तीन Industry है। बट Industry का मतलब क्या होता है? सो गाइस Industry का मतलब होता है वो सारी इकोनॉमिक एक्टिविटी। इकोनॉमिक बोले तो पैसा कमाने के साथ करी गई एक्टिविटी, पैसा कमाने के लिए करी गई एक्टिविटी इकोनॉमिक होती है। सो, वो सारी activities which are connected with conversion of resource into a useful goods. तो यानी कि आपका प्रोडक्शन में कह सकती हूँ जिसमें आप रिसोर्सेज को कन्वर्ट कर देते हो किसमें, यूजफुल गुड्स। यूजफुल गुड्स बोले तो फिनिश गुड्स, जैसे कि आपने लकड़ियाँ लेके आए और लकड़ियों से फर्नीचर बना दिया, आप लेदर लेके आए और उससे शूज़ बना दिए। तो ये सब क्या है गाइस, ये हमारी Industry कहलाती है। वो सारी इकोनॉमिक एक्टिविटी जहाँ पर मेनली प्रोडक्शन किया जाता है, ठीक है। अब बहुत सारी गाइस एक एक कंफ्यूजन जो है, जो मैं बहुत सारे बच्चों में देखती हूँ कि फर्म जो होती है ना गाइस वो सिंगल होती है, लेकिन जब हम फर्म्स को मिला देते हैं तो वो पर्टिकुलर Industry बन जाती है। जैसे कार Industry, कार Industry में आपकी Hyundai company भी आ जाती है, होंडा भी आ जाती है, आपकी टाटा कंपनी भी आ जाती है, आपकी महिंद्रा भी आ जाती है। सो उसे हम Industry किसकी कहते हैं, कार। जब भी हम बात करते हैं भाई ये Industry आगे बढ़ रही है, फर्नीचर Industry पीछे जा रही है, यानी कि फर्नीचर में बहुत सारे ब्रांड्स आ जाते हैं, सारे आ जाती है फर्म्स। तो ग्रुप ऑफ फर्म्स को हम Industry कहते हैं। तो Industry क्या होती है, जो सारी चीज़ों, सारी फर्म्स को इंक्लूड करती है, जबकि फर्म की जब हम बात करते हैं तो हम एक सिंगल प्रोडक्शन यूनिट की बात करते हैं, ठीक है। अब इसमें गाइस हमें पता है Industry थ्री टाइप्स की होती है। First one is the primary, ठीक है। प्राइमरी Industry जो कि आपके नेचुरल रिसोर्सेज से जुड़ी हुई होती है। तो प्राइमरी Industry में क्या किया जाता है, प्राइमरी Industry में वो सारी एक्टिविटीज़ आती हैं which are concern with the extraction and production of natural resources and reproduction and development of living organism, plant etcetera. So basically हम लोग नेचुरल रिसोर्सेज को लेते हैं या फिर उनका प्रोडक्शन करते हैं, अगर बने हुए हैं तो उसे हम, अगर ऑलरेडी हमारा नेचर उनको बना के हमें देता है तो हम उसे एक्सट्रैक्ट करते हैं, वहाँ से निकालते हैं। जैसे कोयला हम खुद नहीं बनाते, कोयला हमें बना हुआ मिलता है खदानों में से, माइनिंग करते हैं हम उसकी, राइट। तो हम उसे एक्सट्रैक्ट करते हैं, प्रोडक्शन करते हैं, जैसे कि farming and all. And reproduction and development का मतलब क्या होता है गाइस, रिप्रोडक्शन में बेसिकली आ जाता है जैसे कि हम लोग पोल्ट्री फार्म वगैरह खोलते हैं या फिर हम कैटल ब्रीडिंग करते हैं, या जैसे कि आपको पता है अंडे बेचे जाते हैं, दूध बेचा जाता है गाय का, तो ये सारे हमारे रिप्रोडक्शन एंड डेवलपमेंट में आते हैं। सो, हमारी प्राइमरी Industry में मेनली दो काम किए जाते हैं, एक तो नेचुरल रिसोर्सेज से सामान ले लेना और फिर चीज़ों को बनाना, रिप्रोडक्शन करना। इसीलिए हमारी प्राइमरी Industry को टू पार्ट्स में डिवाइड किया जाता है।
First one is the extractive industry and the second one is the genetic. Extractive जहाँ पे आप नेचुरल रिसोर्सेज को इस्तेमाल करते हो और मतलब जैसे नेचर ने दिए हैं आप उनको ले लेते हो, यूज़ कर लेते हो, जैसे खेती वगैरह करना। So these industry extract और draw product from natural sources. So यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं, एक्सट्रैक्ट कर रहे हैं और ड्रॉ कर रहे हैं product from natural resources. So ये हमारी एक्सट्रैक्टिव Industry कहलाती है, जिसमें फार्मिंग भी आ जाता है, माइनिंग आ जाता है, लम्बरिंग, हंटिंग, फिशिंग ऑपरेशन। जबकि जेनेटिक में हम ब्रीडिंग कराते हैं, तो जेनेटिक Industry किससे जुड़ा होता है गाइस, ब्रीडिंग से। So these industry are engage in breeding plant, plants and animal. देखो खेती करी जाती है कई बार, किन चीज़ों की करी जाती है गाइस, जैसे रोज़ वगैरह की, क्योंकि हमें पता है कि ये गुलाब के फूल ये सब आगे बिकने होते हैं। एनिमल्स की करी जाती है ताकि उनसे हम लोग पोल्ट्री फार्म वगैरह क्यों खोलते हैं, ताकि एग सप्लाई हो सके, ताकि चिकन सप्लाई हो सके। So that is a genetic Industry जहाँ पे इन चीज़ों का रिप्रोडक्शन किया जाता है, ठीक है। सो हमने प्राइमरी Industry को कितने पार्ट्स में डिवाइड किया, टू पार्ट्स में, एक्सट्रैक्टिव एंड जेनेटिक, ठीक है। यहाँ पर हमने नेचुरल रिसोर्सेज को इस्तेमाल किया, जबकि यहाँ पर हमने उनको आगे बढ़ाया, ब्रीडिंग कराई, ठीक है। अब सेकेंडरी Industry कौन सी होती है गाइस? अब देखो जैसे आपने प्राइमरी नेचर से रिलेटेड था, सेकेंडरी Industry मैन्युफैक्चरिंग से बेसिकली रिलेटेड होता है, बनाने से। तो यानी कि जो भी चीज़ें हमारी प्राइमरी Industry ट्रांसफ़र करती है तो हम बनाते हैं। अब जैसे कि हम कह सकते हैं कि भैया हम लोगों ने खेती करी, खेती से हमें गेहूं मिला, तो गेहूं को पीस कर आटा बनाना, बिस्किट्स बनाना, ये सारा हमारा मैन्युफैक्चरिंग Industry में आ जाता है, ठीक है। सो मैन्युफैक्चरिंग Industry और कंस्ट्रक्शन Industry, सेकेंडरी Industry को हम दो पार्ट्स में डिवाइड करते हैं, मैन्युफैक्चरिंग एंड कंस्ट्रक्शन Industry, ठीक है। सो बेसिकली गाइस देखो मैन्युफैक्चरिंग Industry में टोटल फोर टाइप्स में इसको डिवाइड किया जाता है। अब देखो मैन्युफैक्चरिंग Industry किसे कहते हैं, these industry are engaged in a producing goods through processing of raw material and thus creating from utility, creating from utility. यानी कि आप चीज को, अब गेहूं किसी को दे दो तो वो कच्चा तो खाएगा नहीं जब तक कि आप उसे पीस कर आटा ना बना के दो, राइट। तो यहाँ वो किस में आता है गाइस, मैन्युफैक्चरिंग यूनिट में, जहाँ पर हम चीज़ों को एक्चुअल में बनाते हैं। आप बिस्किट बना के दोगे तो बिस्किट खाए जा सकते हैं ना, तो वो हमारा मैन्युफैक्चरिंग Industry में आता है जहाँ हम चीज़ों को बेसिकली बनाते हैं। अब इसे फोर पार्ट्स में क्यों डिवाइड करते हैं, इसमें पहला आता है एनालिटिकल Industry, जहाँ पे हम एनालाइज करते हैं। देखो नाम से ही पता चल रहा है, एनालाइज करते हैं और सेपरेट कर देते हैं different element from the same material. अब जैसे इसमें एग्जाम्पल दिया गया है ऑयल रिफाइनरी का, तो हम लोग कच्चा तेल से काफ़ी सारे मटेरियल निकाल देते हैं और उनसे डिफरेंट डिफरेंट मटेरियल बनाते हैं। अब ऑयल रिफाइनरी से हम लोग क्रूड ऑयल भी बनाते हैं, रिफाइंड ऑयल भी बनाते हैं और अदर मटेरियल मिनरल्स निकालते हैं, तो वो एनालिटिकल Industry आ जाता है।
सिंथेटिकल होता है जहाँ पे हम कंबाइन करते हैं और उससे एक नया प्रोडक्ट बनाते हैं, जैसे कि सीमेंट। तो बहुत सारी चीज़ें मिलाकर सीमेंट बनाया जाता है, तो वो सिंथेटिकल Industry. प्रोसेसिंग Industry क्या होता है गाइस, जहाँ पे चीज़ों को प्रोसेस किया जाता है स्टेजेस वाइज, ठीक है, जिसमें कि शुगर और पेपर आ जाता है। तो which involve successive stages for manufacturing finish product. गन्ना बना, गन्ने के बाद प्रोसेस हुआ, उसके बाद शुगर बन के निकली। सेम वे में पेपर गाइस। असेंबलिंग Industry क्या होता है, जहाँ पर हम लोग डिफरेंट डिफरेंट कंपोनेंट्स को मिलाकर क्या करते हैं, एक नया प्रोडक्ट बनाते हैं, जिसमें कार Industry, टेलीविजन, जहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट प्रोडक्ट्स को कंबाइन करके असेंबल करके टीवी, कार वगैरह बनाई जाती है, ठीक है। सो ये बेसिकली मैन्युफैक्चरिंग Industry थी। अब इसके बाद हम बात करते हैं गाइस कंस्ट्रक्शन Industry, जो बेसिकली डैम्स, आप घर बनाने से रिलेटेड है, टनल्स हो गए, आपके ब्रिजेस हो गए, तो वो कंस्ट्रक्शन है। बनाना यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी बनाना है, बट यहाँ पे कंस्ट्रक्शन करना है और यहाँ पे मैन्युफैक्चर करना है, कोई चीज़ बना के बेचनी है जो कि इस्तेमाल करी जा सकेगी आगे। और यहाँ पर क्या है, वो सर्विस देती है चीज़ें, जो भी आप टनल बनाते हो, कैनल्स बनाते हो, राइट। इसके बाद गाइज हमारी थर्ड Industry होती है टर्शरी Industry, जो बेसिकली हमारी पहली दो Industry को सपोर्ट देती है, ठीक है। इसमें सारी वो एक्टिविटीज़ आती हैं जो बेसिकली बेचने के लिए हमें ज़रूरी होती है। सो टर्शरी में transportation, banking, insurance, warehousing, communication, packaging, advertising आता है। और ये क्योंकि Commerce का भी पार्ट बन जाता है, आगे Commerce में हम यही सारी एक्टिविटीज़ पढ़ते हैं, ठीक है। सो टर्शरी सेक्टर जो है बेसिकली वो Commerce में अपने आप इंक्लूड कर लिया जाता है, क्योंकि इसमें क्या आती है, सारी सर्विसेज आती है। और Commerce में भी हम यही सारी चीज़ें करते हैं। सो Commerce की एक्टिविटी को बेसिकली गाइस टू पार्ट्स में डिवाइड किया जाता है। First one is the trade and the second is auxiliaries to trade. तो सबसे पहले देखो Commerce क्या होता है। Commerce include all those activity which are necessary for facilitating the exchange of goods and services. वो सारी एक्टिविटी गाइस जो सामान को बेचने में मदद करती है, Commerce कहलाती है। तो सबसे पहले बेचने में मदद करना, तो वो ट्रेड आ गया, और बेचने के साथ साथ और बाकी सारी एक्टिविटी ऑक्सिलरीज टू ट्रेड कहलाती है। Trade refers to sale and transfer और एक्सचेंज ऑफ गुड्स, यानी कि आपको सामान बेचना ही और बेच के पहुंचाना कस्टमर तक ट्रेड कहलाता है। सो सेल करना, ट्रांसफर करना, एक्सचेंज, ठीक है। अगर आपने अपना सामान बना के गाइस फैक्ट्री में रखा है तो आप ट्रेड नहीं कर रहे। ट्रेड का मतलब क्या होता है, बेचना, मार्केट में आओ और बेचो। अब बेचने को क्या कहते हैं, ट्रेड कहते हैं, ठीक है। जबकि बेचने के लिए आपको ट्रांसपोर्टेशन चाहिए, वेयर हाउसिंग चाहिए, आपको इंश्योरेंस चाहिए, वो सारा ऑक्सिलरी टू ट्रेड है। तो बनाना आपका Industry था, लेकिन बना के बेचना ट्रेड है। ट्रेड के लिए और जो एक्टिविटी चाहिए वो सारी ऑक्सिलरी टू ट्रेड है। तो इसको समझना काफ़ी आसान हो जाता है गाइस, अगर आप एक बार समझ लो।
अब बेसिकली गाइस ट्रेड देखो कितने टाइप का होता है। ट्रेड होता है बेसिकली दो टाइप का, इंटरनल एंड एक्सटर्नल। इंटरनल होता है ट्रेड जब हम अपने देश के अंदर करते हैं, एक्सटर्नल जब हम देश के बाहर फॉरेन के साथ करते हैं। सो इंटरनल ट्रेड में एक आता है होलसेल ट्रेड, एक आता है रिटेल। होलसेल में क्या होता है, जब आप एक बल्क क्वांटिटी में होलसेलर्स को बेचते हो। रिटेल किसे कहते हैं गाइस, जिसमें हम एक स्मॉल क्वांटिटी बेचते हैं और जहाँ से मेनली कंज्यूमर डायरेक्टली परचेज करते हैं, ठीक है, तो उसे रिटेल ट्रेड कहते हैं। अब ये तो internally it's depend upon producer की वो कौन सा ऑप्शन चूज करना चाहता है। वो होलसेलर को बेच के होलसेलर रिटेल कर सकता है या फिर वो डायरेक्टली रिटेल ट्रेड भी कर सकता है। एक्सटर्नल क्या कहलाता है गाइस? एक्सटर्नल होता है जब हम बाहर के साथ, बाहर वाले पर्सन्स के साथ ट्रेड करते हैं, जिसमें हम इंपोर्ट करते हैं। इंपोर्ट बोले तो हम परचेज करते हैं फ्रॉम अनदर कंट्री। एक्सपोर्ट बोले तो हम बेचते हैं, सोल्ड करते हैं टू अदर कंट्रीज, उसे एक्सपोर्ट कहते हैं। अच्छा, यहाँ पर एंटरपोर्ट क्या कहलाता है गाइस? जैसे कि हमने अमेरिका से मंगाया सामान, इंडिया आया, अब इंडिया उसे आगे बेचेगा, चाहे इंडिया आगे उसे साउथ अफ्रीका बेचे, कहीं पर भी बेचे, तो ये एंटरपोर्ट कहलाता है। When goods are imported for export to other country, जब हम गुड्स को इंपोर्ट करते हैं ताकि हम उसे आगे एक्सपोर्ट कर सकें, तो उसे एंटरपोर्ट ट्रेड कहते हैं, ठीक है। अब ये तो था ट्रेड कि हम कितने तरीके से गाइस अपना सामान बेच सकते हैं। इसके बाद आते हैं ट्रेड करने के लिए जो सहायक एक्टिविटी होती है, ऑक्सिलरी मतलब सहायक, हेल्पफुल एक्टिविटी कौन कौन सी चाहिए। तो पहली आ जाती है गाइस बैंकिंग एंड फाइनेंस, यानी कि हमें बैंकिंग की ज़रूरत होती है क्योंकि हमें ट्रांजैक्शंस करनी है, मनी से रिलेटेड है, परचेज करना है, रॉ मटेरियल, सब चीज़ों के लिए पैसा चाहिए, फाइनेंस चाहिए ट्रांजैक्शंस के लिए। और कई जगह पे कैश नहीं चलता, जहाँ पे चेक चलता है, तो हमें बैंकिंग एंड फाइनेंस कंपनीज चाहिए होती है गाइस, एक स्टेट से दूसरी स्टेट पे पैसा पहुँचाने के लिए। अमेरिका ने अगर हमें पैसा देना है इंडिया, तो भी हमें बैंकिंग सर्विस चाहिए। सो बैंकिंग सर्विसेज हमें मस्ट है। उसके बाद है गाइस इंश्योरेंस सर्विसेज। बिजनेस में ये तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट मानी जाती है क्योंकि बिजनेस में अगर नुकसान होता है तो वो बहुत बड़ा नुकसान हो जाता है, तो इसलिए हर एक कंपनी जनरली इंश्योरेंस करा के चलती है। इंश्योरेंस भी बहुत टाइप का होता है गाइस, जैसे कि आप मटेरियल का करा सकते हो, आप ट्रांजैक्शंस का करा सकते हो, आप ट्रांसपोर्टेशन का इंश्योरेंस करा सकते हो, आप अपने एम्प्लॉयज़ का इंश्योरेंस करा सकते हो। So there are many types of insurance, जिसमें हम बिल्डिंग का, मशीन का कराते हैं, मटेरियल एंड गुड्स का कराते हैं जब वो ट्रांसपोर्टेशन में होता है, अपने एम्प्लॉयज़ का कराते हैं। सो, ये सारी इंश्योरेंस में है जो कि ज़रूरी होता है हमारे लिए कराना। इसके बाद और क्या एक्टिविटी चाहिए होती है और क्या है जो हमें ज़रूरत है गाइस बिजनेस को करने के लिए। सो ट्रांसपोर्टेशन, ट्रांसपोर्टेशन में देखो आप रोड के थ्रू, रेलवे के थ्रू या शिप्स के थ्रू, एयरक्राफ्ट के थ्रू अपने सामान को पहुंचाते हो। एक प्लेस से दूसरे प्लेस पर पहुंचाने के लिए हम खुद तो अपना जहाज़ खरीदेंगे नहीं, तो हमें सर्विसेज चाहिए, वो ट्रांसपोर्टेशन सर्विसेज हैं। वेयर हाउसिंग क्या होता है गाइस? वेयर हाउसिंग सर्विसेज होती है जहाँ पे लोग बड़े बड़े गोडाउन खोल देते हैं और वहाँ पे कंपनी को अलाउ करते हैं कि आप अपना सामान रख सकते हो, सो वो वेयर हाउसिंग है। कम्युनिकेशन सर्विसेज बोले तो टेलीफोनिक सर्विसेज, ईमेल सर्विसेज, ये सारी जो है हमारी कम्युनिकेशन में आता है। एडवर्टाइजमेंट सर्विसेज क्या होती है गाइस? ये तो सबसे ज़्यादा आज की डेट में मस्ट है। आपने सामान बना के रख लिया लेकिन लोगों को पता ही नहीं चलेगा तो वो कैसे खरीदेंगे, तो वो एडवर्टाइजमेंट का काम होता है जो हमें ये सर्विस देता है कि हमारे सामान की जानकारी लोगों तक through the TV, through the media, through the advertisement poles पर लगाना, उन सब के थ्रू बताता है, ठीक है। इसके अलावा गाइस अब लास्ट टॉपिक जो हमारा रह रहा है that is role of commerce in removal of hindrance in the process of exchange. क्या Commerce का रोल रहता है हमारे इन सारे कामों में? तो देखो ट्रेड, ट्रांसपोर्टेशन, जितने काम हमने किए ये कौन-कौन सी चीज़ों को दूर करता है, कौन-कौन सी परेशानियों को हमसे हटाता है, ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है और समझना ज़रूरी है गाइस। जैसे अगर हम ट्रेड नहीं करेंगे तो क्या ये इस ट्रेड की वजह से हम कौन सी अपनी दिक्कत को हटाते हैं? Hindrance of persons by making the goods available to the consumer from the producer, यानी कि ट्रेड करते हैं तभी हम चीज़ों को एक जगह से अपने कंज्यूमर तक, यानी कि प्रोड्यूसर से कंज्यूमर तक पहुंचा पाते हैं, तो वो हिंड्रेंस ऑफ पर्सन को दूर करता है, यानी कि लोगों की कमी को दूर करता है। Transportation remove hindrance of place, transportation हमें प्लेस तक पहुंचाता है। स्टोरेज एंड वेयर हाउसिंग हमें हिंड्रेंस ऑफ टाइम, यानी कि अगर हमारे पास स्टोरेज नहीं होगा, हमारे पास वेयर हाउस नहीं होगा, तो अगली बार हमें सामान पहुंचाने के लिए बहुत टाइम लगेगा, लेकिन वेयर हाउस में सामान होने की वजह से ईजिली पहुंच जाता है। इंश्योरेंस हमारे रिस्क को कम करता है, बैंकिंग हमारे फाइनेंस वाली दिक्कतों को दूर करता है और एडवर्टाइजमेंट हमारी इंफॉर्मेशन से रिलेटेड दिक्कतों को दूर करता है, क्योंकि एडवर्टाइजमेंट वो सारा काम कर देता है। सो Commerce आप कह सकते हो कि बहुत सारे हिंड्रेंस यानी कि दिक्कतों को, कमियों को या रुकावटों को दूर करता है, चाहे वो person, place, time, risk, finance है। सो गाइज इस पर क्वेश्चन आ जाता है कि कई बार कि इंश्योरेंस बताओ किस कौन सी हिंड्रेंस को दूर करता है, तो रिस्क की, बैंकिंग, फाइनेंस की, एडवर्टाइजमेंट, इंफॉर्मेशन की, स्टोरेज, टाइम की, ट्रांसपोर्टेशन, प्लेस और ट्रेड, पर्सन की। तो इस तरीके से गाइज हमारा ये आज का टॉपिक कंप्लीट होता है। आई होप आप लोगों को समझ आया होगा। अगर कोई भी डाउट है तो आप इंस्टाग्राम पर आईडी है Tabitamassey पूछ सकते हो या फिर youtube पर कमेंट के थ्रू। और अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें बने बिल्कुल मत जाना गाइज, कमेंट करना अपने प्यारे प्यारे। Thank you so much.